नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि AC me ton का क्या मतलब होता है। सैकड़ों लोगों में से शायद ही कोई इस सवाल का सही जवाब दे पाता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जब airconditioner की बात होती है तो उसके साथ टन शब्द का इस्तेमाल जरूर किया जाता है। आमतौर पर घरों में एक, एक दशमलव पाँच या दो टन के AC लगाए जाते हैं, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि AC me ton का मतलब क्या होता है। कई लोगों को लगता है कि यह AC में मौजूद गैस को मापने का तरीका है, लेकिन ऐसा नहीं है। airconditioner me ton का मतलब होता है कि वह एक कमरे से कितनी गर्मी निकाल सकता है, एक AC एक घंटे में कितनी गर्मी बाहर फेंक सकता है, यह टन द्वारा मापा जाता है। एक टन का मतलब बारह हजार बीटीयू ब्रिटिश थर्मल यूनिट होता है, जो AC की ठंडा करने की क्षमता को मापने की इकाई है। इस प्रकार एक टन का AC बारह हजार बीटीयू का होता है, एक दशमलव पाँच टन का AC अठारह हजार बीटीयू का और दो टन का AC चौबीस हजार बीटीयू का होता है। छोटे कमरे के लिए एक टन का AC पर्याप्त होता है। इंटरनेट पर उपलब्ध जानकारी के अनुसार 150 वर्ग फीट तक के कमरे के लिए एक टन का AC ठीक रहता है, जबकि 200 वर्ग फीट के कमरे के लिए 1.5 टन का AC पर्याप्त होता है। ठंडक को कौन से कारक प्रभावित करते हैं? जितने अधिक टन का AC होगा, कमरा उतना ही ज्यादा ठंडा होगा। हालांकि कमरे का आकार, इंसुलेशन, छत की ऊंचाई और खिड़कियों का आकार ऐसे कारक हैं जो AC की ठंडक क्षमता पर असर डाल सकते हैं। सही टन के AC का चयन करने के लिए आप किसी पेशेवर से सलाह ले सकते हैं। AC कैसे काम करता है? AC पहले कमरे की गर्म हवा को अंदर खींचता है। इसके बाद कूलिंग कॉइल्स रेफ्रिजरेंट का उपयोग करते हुए हवा से गर्मी और नमी को हटाते हैं। AC में लगा ब्लोअर हवा को इवेपोरेटर के ऊपर से घुमाता है ताकि वह ठंडी हो जाए। गर्म कॉइल्स एकत्रित गर्मी को बाहर की हवा में छोड़ते हैं। फिर कंप्रेसर इंडोर एयर को ठंडा करने के लिए इवेपोरेटर और कंडेंसर के बीच काम करता है। एक पंखा कंडेंसर के ऊपर चलता है ताकि धीरे-धीरे गर्मी खत्म हो जाए। इसके बाद फिल्टर हवा से छोटे-छोटे कणों को हटाते हैं। अंत में थर्मोस्टेट यह निर्धारित करता है कि कितनी ठंडी हवा बाहर फेंकनी है। AC me ton kya hota hai? AC me ton का मतलब होता है कि वह एक घंटे में कितनी गर्मी कमरे से बाहर निकाल सकता है। एक टन का AC बारह हजार बीटीयू ब्रिटिश थर्मल यूनिट के बराबर होता है, जो ठंडक की क्षमता को मापने की इकाई है। इस प्रकार टन AC की कूलिंग क्षमता का संकेतक है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।